आईए, आज मैं आपको व्यपार जुगत से जुड़ी एक अनूठी एवं रोमांचक कहनी सुनाता हूँ, जो आपकी सोच को बदल कर रख देगी। कुछ समय पहले की बात है, एक राजा थे, उनके एक हुनहार मंत्री थे, जो की राजा के काफी प्रिय थे। मंत्री जी ने पहले विदेशी उपनिवेशवादी ताकत को फलने फूलने में काफी महत्वपूल फूमिका निभाई थी, पर देश प्रेम के एहसास के कारण मंत्री जी ने अपने ही राजी के मंत्री पत का कारेभार संभाला था। एक दिन मंत्री ने राजा से कहा की, मैं अपने राजी के वैपारियों के लिए कुछ करना चाहता हूँ, जिन्होंने मुझी यहां तक पहुचाने में अपना सहीयोग और समर्थन दिया। राजा ये बाज सुनकर भौचक के रह गए। लेकिन उनके प्रिय होने के कारण भारी मन से उन्होंने मंत्री जी को शाही विदाई थी। मंत्री जी राजा से विदा लेकर बाजार की तरफ निकल पड़े। उन्होंने राजी के विभिन मुख्य बाजारों में दुकाने स्थापित करना शुरू किया। ये देखकर लोग को लगा मंत्री जी क्या कर रहे हैं। इसी बीच मंत्री जी ने बाजारों की सनरशनाओं एवं व्यपार की बारी क्यों और होने वाली समस्याओं को समचा। इस तरह से कुछ वर्ष बीद जाने के बाद एक दिन मंत्री जी ने घोशना की कि वो छोटे वैपारियों एवं बड़े उद्योग पतियों की समस्याओं को दूर करेंगे और इसके लिए वो बड़े उद्योग पतियों से वैपारियों को सीधे जोड़ेंगे फिर मंत्री जी ने अपने अनुभव एवं रीसर्च से वैपारियों के लिए एक नया प्लेटफॉर्म तयार किया और वैपार जगत में नई क्रांत दिलाती